नमस्कार, आप देख रहे हैं सन्मार्ग लाइव। मैं हूं वेद प्रकाश। bihar में महागठबंधन में बिखराव साफ साफ देखा जा रहा है। सभी दल जो है अपना अपना राग अलाप रहे हैं। इस बीच jitanram manjhi ने भी साफ कर दिया है, साफ तौर पे कहा है कि महागठबंधन इंटैक्ट नज़र नहीं आ रहा है। तेजस्वी यादव पर भी उन्होंने आरोप लगाया, कहा कि तेजस्वी यादव गायब हैं, कहाँ हैं किसी को पता नहीं, ना ही उनकी कोई सक्रिय भागीदारी राजनीति में देखने को मिल रही है। ऐसे में jitanram manjhi ने ये साफ कर दिया है कि अब वे विधानसभा चुनाव जो होने वाले हैं bihar में अगले साल, इसमें वो एकला चलो राह पर, एकला चलो की राह पर वो जा सकते हैं। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि अब विधानसभा चुनाव में महागठबंधन के साथ रहने का कोई फ़ायदा नहीं है और यहाँ पे उन्हें उचित सम्मान नहीं मिला। ऐसे में वो एकला चलो की राह अख्तियार कर सकते हैं और पूरे 243 सीट पर अकेले हम पार्टी चुनाव लड़ सकती है।
हम महागठबंधन के लोगों का एक फर्ज बनता था कि हम लोग एक होकर के चुनाव में जीत हार होती है, आज उसका मुखालफत करते, लेकिन दुख है कांग्रेस अलग राग अपना रहे हैं, राजद के लोग दूसरे ही ढंग से हैं, तेजस्वी जिन पर हम लोग विश्वास किया था अभी अज्ञातवास में एक तरह से हैं। तो फिर हम ऐसे छोटी पार्टी जो दो दिन का है, हमारा कोई बहुत बड़ा विस्तार भी नहीं है, तो लेकिन विचार तो है कि अब न हम कांग्रेस की ओर ताक रहे हैं, न राजद की ओर ताक रहे हैं, न एनडीए की तरफ ताक रहे हैं। हम जनता के सामने अब अपना जो स्वरूप है उसको लेकर के जाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि चाहे शिक्षा नीति हो, अर्थनीति हो या करप्शन हो, इस सब को हम एक नया मॉडल जो देना चाहते हैं वो लेकर के जनता के सामने हम स्वतंत्र रूप में जाएंगे। अगर जनता चाहेगी हमें अपनाना तो उस रूप में हम काम करेंगे, जनता नहीं अपनाएगी तो हम संतोष करेंगे कि साहब हम गलत रास्ते पर थे। इसीलिए हमने उस दिन तय किया कि 2020 का चुनाव bihar में हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर इन सेपरेट चुनाव लड़ेगा और इसकी दो सौ तैंतालीस सीट पर और इसकी विधिवत घोषणा हम नवंबर महीना में कृष्ण मेमोरियल हॉल या और कोई बड़ा हॉल में एक सम्मेलन करेंगे।
सभी 243 सीटों पर
किसकी?
इसी तरह खबरों पर बने रहने के लिए, रूबरू होने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि हर खबर आप तक पहुंचती रहे।